नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel Top Trending GK में। दोस्तों यह वीडियो आने वाले जिन भी कैंडिडेट का एनटीपीसी और ग्रुप डी का एग्जाम है उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अभी जो आपके एग्जाम हो चुके हैं जिन भी कैंडिडेट का एनटीपीसी में प्रत्येक शिफ्ट में यहाँ से योजना, जो कि केंद्र सरकार की योजना भी कौन सी, जो 2014 से 2020 तक की अब तक की जितनी भी इंपॉर्टेंट प्रमुख योजनाएं हैं उनसे प्रत्येक शिफ्ट में दो सवाल पूछे जा रहे हैं। तो इस वीडियो में अपन 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20 इन सभी वर्षों की टॉप 63 केंद्र सरकार की जितनी भी प्रमुख योजनाएं हैं और ये सभी योजनाएं अपन उनकी शुरुआत कब हुई है, कौन सा मंत्रालय उनका क्रियान्वयन कर रहा है, लक्ष्य कब तक रखा गया उनको पूर्ण करने का उद्देश्य क्या है और अन्य जो इंपॉर्टेंट फैक्ट रहते हैं उन योजनाओं से जहाँ से अक्सर सवाल आने की संभावना रहती है, तो सभी यहाँ पर योजनाएं एक ही वीडियो में कवर हो रही है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो भी विद्यार्थी हैं उनके दोस्त जो एनटीपीसी या फिर ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर ये वीडियो उनको शेयर कर लेना, क्योंकि इनसे एक से दो सवाल हंड्रेड परसेंटेज पूछा जाएगा। और आप भी इस वीडियो को लाइक करते हुए कंटिन्यू करना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है। दो दिन से मैं लगातार इसका कंटेंट तैयार कर रहा हूँ। और दोस्तों जिन भी कैंडिडेट का अभी एनटीपीसी का एग्जाम होना है या फिर ग्रुप डी का नेक्स्ट एग्जाम होगा तो उनके लिए क्या बेस्ट स्ट्रेटजी है। आप पढ़ाई तो कर ही रहे हो, साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज भी लगानी है ताकि आपका कॉन्फिडेंस बना रहे और टाइम मैनेजमेंट है वो गड़बड़ा न जाए। और यहाँ पर यदि आप क्रैश कोर्स भी लेना चाहते हो तो नाम मात्र की फीस पर, ताकि आपके एग्जाम में और भी बूस्ट मिल जाए। क्यूरेटेड क्रैश कोर्स है जो अवेलेबल कराया जा रहा है टेक्स्ट बुक की ओर से, जो तीन सौ उनचास रुपये की फ़ी है। साथ ही साथ यदि आप टी टी जी के कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो चालीस रुपये और डिस्काउंट मिल जाएगा। और इस क्रैश कोर्स में जो आपके अभी एग्जाम चल रहे हैं उस पर आधारित ये क्रैश कोर्स है और इसमें आपकी अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज जो ग्रुप डी और एनटीपीसी के वो भी साथ में आपको मिलने वाली है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर ज्वाइन कर लेना। बाकी न्यू ईयर पे यहाँ पर ऑफर भी चल रहा है कि एक साल के जितने भी एग्जाम्स होते हैं ग्रुप डी, एनटीपीसी, एसएससी, उन सभी की टेस्ट सीरीज यहाँ पर मात्र तीन सौ रुपये मिल रही है एक साल के लिए सभी एग्जाम की अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज, और उसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा यदि आप टी टी जी के कूपन कोड अप्लाई करते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इस अपॉर्चुनिटी का आप फायदा उठा सकते हो। तो दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं यहाँ पर 2014 से अब तक की जितनी भी इंपॉर्टेंट योजना है जो केंद्र सरकार की योजना है उन सभी की बात कर रहा हूँ यहाँ पर मैं। तो देखिएगा आपके सामने जो पहली योजना आ रही है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी शुरुआत है वो दोस्तों हुई थी एक मई 2016 को। योजनाओं की शुरुआत से सवाल पूछा गया एनटीपीसी में, तो इसकी डेट आपको जरूर याद रखना। बाकी इसकी पीडीएफ फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हो जाएगी। जिन भी कैंडिडेट ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यदि लिंक से नहीं होता है तो डायरेक्टली आप टेलीग्राम चैनल में सर्च कीजिए Top Trending GK, अस्सी हज़ार प्लस फॉलोवर है वो एकमात्र चैनल है अपना, तो चैनल का नाम आप वहां पर सर्च कीजिए और ज्वाइन हो सकते हो। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की बात करें तो एक मई 2016।
को। कहाँ से शुरुआत की गई है? यूपी के बलिया से। अब दो बलिया वाले कैंडिडेट है यूपी से, वो कमेंट कर देना। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री ने 1 मई 2016 को यूपी के बलिया से की थी, ये भी आपको याद में रखना है। और योजना का जो नारा है वो है स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन। और कौन से मंत्रालय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है? तो मंत्रालय जो कार्यान्वयन कर रहा है योजना का वो है पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय। मंत्रालय से भी सवाल पूछा जा रहा है एनटीपीसी में, तो ये भी देख लेना आप। योजना का जो भी संबंधित मंत्रालय है तो ये पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा कार्यान्वयन किया जा रहा है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की। अब देखिए इस योजना है ये किससे संबंधित है, नाम तो हो गया, योजना की शुरुआत कब हुई, लेकिन जो योजना है वो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले जो आपके यहाँ पर बीपीएल परिवार के जितने भी परिवार हैं उनकी महिला सदस्य के लिए रियासती एलपीजी गैस कनेक्शन उपलब्ध कराने के लिए। तो इसमें बीपीएल परिवार की जो महिलाएं हैं उनको एलपीजी गैस सिलेंडर दिया जाएगा, वो भी इसमें सोलह सौ रुपये की आर्थिक मदद है वो प्रत्येक परिवार की महिला को मुहैया कराई जाएगी जो भी लाभार्थी हैं। तो ये तो हो गई आपकी उज्ज्वला योजना है जो कि एलपीजी गैस कनेक्शन है सोलह सौ रुपये का, महिला जो सदस्य हैं लाभार्थी हैं उनको लाभ मिलने वाला है। एक मई 2016 को यूपी के बलिया से इसकी शुरुआत हुई है। सांसद आदर्श ग्राम योजना है, एनटीपीसी में सवाल आ चुका है। तो सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत हुई थी दोस्तों 11 अक्टूबर 2014 को। ये जो सवाल आया था आपके एनटीपीसी में पूछा गया था किसकी जयंती पर इसकी शुरुआत हुई, तो लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जयंती पर 11 अक्टूबर 2014 को सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत की गई थी। और इस योजना के तहत देश के सभी सांसद हैं, जो भी सांसद एमपी हैं, उनको एक साल के लिए एक गांव को गोद लेकर वहां पर विकास कार्य कराना था। जैसे कि नरेंद्र मोदी ने, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उन्होंने कौन सा गांव गोद लिया था ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उनका संसदीय क्षेत्र वाराणसी के जयापुर ग्राम का उन्होंने चयन किया था सांसद आदर्श ग्राम योजना में। तो एक गांव को गोद लेकर वहां का विकास कराना था और प्रत्येक सांसद को 2016 तक एक गांव, फिर आपके 2019 तक तीन-तीन गांवों में बुनियादी एवं संस्थागत ढांचा विकसित करना था। 2019 तक है वो और ज़्यादा गांव गोद लेने थे, तीन-तीन गांव। अब अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है। ये दोस्तों मुद्रा की फुल फॉर्म बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो ये जो योजना है इसकी फुल फॉर्म मुद्रा की हो जाएगी आपकी micro units development refinance agency, Mudra, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में ये मुद्रा की फुल फॉर्म आपको याद में रखनी है। साथ ही साथ इस योजना को कब लॉन्च किया गया था, तो 8 अप्रैल 2015 को मुद्रा योजना, जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है, micro unit development refinance agency योजना वाला, ये 8 अप्रैल 2015 को लॉन्च हुई है। इसका जो उद्देश्य है, अन्य फैक्ट भी यहाँ पर देखने वाले हैं, जो लोन वाले जहाँ से सवाल आते हैं हंड्रेड परसेंटेज। तो मुख्य उद्देश्य जो मुद्रा योजना का है वो स्वरोजगार के लिए दो प्रमुख उद्देश्य हैं। एक तो स्वरोजगार के लिए आसानी से लोन देना और दूसरा जो छोटे उद्योग हैं, छोटे उद्यम हैं, उनके जरिए रोजगार का सृजन करना, ये प्रमुख उद्देश्य हो जाएंगे मुद्रा योजना का। और मुद्रा में तीन तरह के लोन हैं जहां से सवाल बहुत बार टीसीएस कंपनी ने पूछे हैं एसएससी वगैरह एग्जाम्स में।
तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में तीन लोन कौन से? एक तो शिशु लोन है जिसमें पचास हज़ार रुपये तक का लोन दिया जा सकता है। तो शिशु लोन में सवाल आ जाता है कितने रुपए तक का अधिकतम लोन मिलता है, तो पचास हज़ार रुपये का लोन मिलता है। किशोर लोन की बात करूं मुद्रा योजना में तो पचास हज़ार से लेकर पाँच लाख रुपए तक का कर्ज यहाँ पर दिया जाता है। फिर तरुण लोन में पाँच लाख से ऊपर और अधिकतम दस लाख। यदि डायरेक्ट सवाल आ जाए कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में अधिकतम कितने रुपए का लोन दिया जाता है, तो अधिकतम दस लाख का जो कि तरुण लोन के अंतर्गत दिया जाता है। इसमें मिनिमम ब्याज दर है वो बारह परसेंटेज होती है। तो ये तो आपकी हो गई प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो कि स्वरोजगार के लिए आसानी से लोन देने वाली छोटे उद्यम के लिए रोजगार का सृजन करना। अब देखिए डिजिटल इंडिया योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है, डिजिटल इंडिया है। ये लॉन्च हुई थी सबसे पहले एक जुलाई 2015 को। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम को वैसे 20 अगस्त 2014 को मंजूरी प्रदान की गई थी और लॉन्च हुई थी 1 जुलाई 2015 को। इसका मंत्रालय है वो है दोस्तों ministry of electronics and information technology. और इस योजना का जो मोटो है वो है पावर टू एम्पावर। उद्देश्य क्या हो जाएगा, नाम से स्पष्ट है, डिजिटल करना है सब कुछ चीज़ें। तो उद्देश्य में आपके विकास के लिए आवश्यक इसमें नौ स्तंभ है, नौ नाइन पिलर हैं, जिसमें ब्रॉडबैंड सेवाएं जो मैं बता देता हूँ नाइन पिलर कौन से, तो ब्रॉडबैंड हाईवे, मोबाइल कनेक्टिविटी के लिए यूनिवर्सल एक्सेस है, सार्वजनिक इंटरनेट एक्सेस कार्यक्रम, ई शासन प्रौद्योगिकी के माध्यम से सरकार में सुधार, ई क्रांति, सेवाओं की इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी, सभी के लिए सूचना इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण, नौकरियों के लिए IT और अर्ली हार्वेस्ट कार्यक्रम को इसमें बल दिया जा रहा है। जो ये डिजिटल योजना है इसकी लॉन्च 1 जुलाई 2015 को किया गया था और इसमें डिजिटल आधारभूत ढांचे का निर्माण करना, इलेक्ट्रॉनिक रूप से सेवाओं को जनता तक पहुंचाना और डिजिटल साक्षरता तीन प्रमुख ये घटक हो गए। और भारत सरकार की इसी डिजिटल योजना के अंतर्गत यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ, जहाँ से अक्सर सवाल आ जाते हैं कि भारत सरकार की कई भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड जो भारत नेट परियोजना का संचालन करती है, ये भारत नेट परियोजना का संचालन कौन, भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड के द्वारा। और ये डिजिटल इंडिया परियोजना की भी एक संरक्षक है। और बात करूं मैं, भारत सरकार ने 2006 में राष्ट्रीय, देखिए ये तो डिजिटल योजना अभी आई है, इससे पहले भी कुछ काम हो रहा था डिजिटल के लिए, तो 2006 में राष्ट्रीय ई गवर्नेंस योजना की शुरुआत की गई थी। और इसी डिजिटल योजना में दोस्तों ई क्रांति भी आ जाती है, तो ई क्रांति भी डिजिटल इंडिया प्रोग्राम का एक महत्वपूर्ण पिलर है जो कि यूनियन कैबिनेट ने 25 मार्च 2015 को इसका तैयार किया। देखिए विजन है जो ई क्रांति का वो है transforming e governance for transforming governance है। और डिजिटल की बात है तो उमंग का बहुत बार सवाल पूछ लिया जाता है, उमंग की फुल फॉर्म तो unified mobile application for new age governance हो जाएगी उमंग की फुल फॉर्म। तो ये तो आपकी हो गई डिजिटल भारत इंडिया योजना जो 1 जुलाई 2015 को लॉन्च हुई थी। और इसके तहत यहाँ पर राष्ट्रीय ब्रॉडबैंड अभियान की बात करूँ, बहुत बार सवाल पूछा जाता है कि उसका जो लक्ष्य रखा गया है वो कब तक रखा गया है, राष्ट्रीय ब्रॉडबैंड अभियान का सभी गांवों में ब्रॉडबैंड पहुंचाने का लक्ष्य। तो मिशन का उद्देश्य है तक देश के सभी गांवों में ब्रॉडबैंड पहुंचाकर मोबाइल और इंटरनेट कनेक्टिविटी को बेहतर करना तथा डाटा स्पीड को बढ़ाना। और ये जो राष्ट्रीय ब्रॉडबैंड अभियान है 17 दिसंबर 2019 को लॉन्च किया गया था। देश के लगभग 6 लाख गांवों को 2022 तक ब्रॉडबैंड सेवाओं को जोड़ दिया जाएगा, इसका प्रमुख लक्ष्य है। तो 2022 इसमें आपको याद में रखना है। अब देखिए देख लेते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट योजना प्रधानमंत्री जनधन योजना, जो Guinness book of world record में नाम दर्ज करा चुकी है। एनटीपीसी में 2 से प्रम यहाँ से सवाल आ चुका है। तो देखिएगा प्रधानमंत्री जनधन योजना है, ये लॉन्च हुई थी 28 अगस्त 2014 को। कब हुई थी? 28 अगस्त 2014 को। योजना का नारा था मेरा खाता भाग्य विधाता। मंत्रालय जिन्होंने प्रधानमंत्री जनधन योजना को लॉन्च किया है वो है वित्त मंत्रालय। और इस योजना के तहत उद्घाटन के दिन यहाँ पर रिकॉर्ड बन गए कि 15 मिलियन की बात करूँ तो 1.5 करोड़ बैंक खाते खोले गए थे। मतलब जिस दिन ये लॉन्च हुई थी 28 अगस्त को, उसी दिन यहाँ पर 1.5 करोड़ बैंक खाते खोल दिए गए। और इस प्रकार ये विश्व की सबसे बड़ी वित्तीय समावेशन योजना, पूछा हुआ सवाल है, विश्व की सबसे बड़ी वित्तीय समावेशन योजना कौन सी है? तो प्रधानमंत्री जनधन योजना 28 अगस्त 2014। और जो Guinness book of world record में नाम दर्ज हुआ है वो ये रिकॉर्ड बना दिया इन्होंने एक सप्ताह में 23 अगस्त से 29 अगस्त 2014 के बीच इतने खाते खोल दिए गए। लगभग आप देख सकते हो 1.8 करोड़ खोले गए खाते जो Guinness book of world record में योजना दर्ज हो गई है। और 5 माह में लगभग 11.5 करोड़ अकाउंट इस योजना के तहत खोले जा चुके हैं। इसमें कुछ योग्यता की बात करूं, कौन अकाउंट खोला सकता है, तो 10 वर्ष से अधिक उम्र होनी चाहिए और शून्य बैलेंस अकाउंट का अकाउंट खोल सकते हैं। और इस योजना के तहत जो भी अकाउंट खोलता है उसको कितने रुपए का जीवन बीमा मिलता है, तो 1 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा और 30,000 के जीवन बीमे का प्रावधान इस योजना के तहत किया गया है। तो ये भी आपको याद में रखना इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो ये तो आपकी हो गई जनधन योजना। नेक्स्ट है स्वच्छ भारत अभियान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी अभियान है, बहुत बार एग्जाम में सवाल आता है। तो शुरुआत 2 अक्टूबर 2014 को हुई थी और मंत्रालय है जो इस अभियान को, तो ये हो जाएगा ministry of housing and urban affairs, Hindi में बोलूँ तो शहरी विकास मंत्रालय, जो कि उस समय वर्तमान राज्य मंत्री कौन है, स्वच्छ भारत अभियान है ये मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय। और वर्तमान में शहरी विकास मंत्रालय के मंत्री हैं राज्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी हैं। और स्वच्छ भारत अभियान जो योजना का नारा था वो था एक कदम स्वच्छता की ओर। इसमें दोस्तों जो जब योजना लॉन्च हुई थी 2 अक्टूबर 2014 को, तो लक्ष्य रखा गया था कि 2 अक्टूबर 2019 तक जो महात्मा गांधी की जन्म की 150वीं वर्षगांठ मनाई गई है 2 अक्टूबर 2019 को, उस समय जब योजना लॉन्च हुई थी तो उसमें लक्ष्य रखा गया था कि 2019 तक जो 150वीं वर्षगांठ है गांधी जी की, उस समय तक यहाँ पर भारत ग्रामीण भारत में 1.96 लाख करोड़ रुपए के अनुमानित लागत से 2 करोड़ शौचालय का निर्माण करके खुले में शौच मुक्त यानी ओडीएफ को हासिल करने का टारगेट रखा गया था 2019 तक स्वच्छ भारत अभियान के तहत। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 को और 2019 तक यहाँ पर ओडीएफ हासिल करने का टारगेट रखा गया था। इसमें दो फेज हैं। फेज फर्स्ट एक आपकी अक्टूबर 2019 तक था, नेक्स्ट फेज आपकी सेकंड यहाँ पर स्टार्ट है 2020 से 2024-25 तक चलने वाला है स्वच्छ भारत अभियान में। मेक इन इंडिया स्कीम की बात करें तो शुरुआत हुई थी 25 सितंबर 2014 को। मंत्रालय है दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, वित्त मंत्रालय है, मेक इन इंडिया है 25 सितंबर 2014 को। तो 2014 की बहुत सी योजनाएं हैं जहाँ से सवाल आते हैं और उद्देश्य जो मेक इन इंडिया नाम से स्पष्ट है, इंडिया में बना देशी और विदेशी कंपनियों के द्वारा भारत में ही वस्तुओं के निर्माण पर बल देने के लिए। और लक्ष्य इसमें रखा गया था जब लॉन्च हुई थी कि 2020 तक जीडीपी में जो विनिर्माण क्षेत्र है, सेकेंडरी जो सेक्टर है, इसकी हिस्सेदारी 16% से बढ़ाकर 25% तक करना था। तो ये टारगेट रखा गया था। मेक इन इंडिया योजना जो 25 सितंबर 2014 को लॉन्च हुई थी, तो इसमें 2020 तक का टारगेट था कि जीडीपी में जो विनिर्माण उद्योग हैं, क्षेत्र हैं, जो आपके द्वितीयक क्षेत्र आ जाते हैं अर्थव्यवस्था में, तो उसकी हिस्सेदारी अभी जो 16% है उसको बढ़ाकर 25% करना था। अगला देखिए अटल पेंशन योजना जो कि शुरुआत हुई थी 9 मई 2015 को, कोलकाता से पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी 9 मई 2015 को। और इसमें मैं उद्देश्य की बात करूं तो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए पेंशन की सुविधा उपलब्ध कराना इस योजना का उद्देश्य था। और इसमें अटल पेंशन योजना में अप्लाई करने के लिए उम्र सीमा जो रखी गई है वो 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। तो ये एक पेंशन योजना है जो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले जो लोग हैं उनके लिए ये पेंशन है जो 18 से 40 साल की उम्र के बीच इसमें अप्लाई होगा आपकी। और पेंशन पाने के लिए कम से कम 20 साल तक निवेश करना होगा। जैसे कि आपने 40 वर्ष में निवेश किया है तो पेंशन आपको 60 वर्ष में मिलने वाली है। 60 वर्ष में होंगे तब, यानी 20 साल तक आपका इन्वेस्टमेंट रहना जरूरी है। जितना जल्दी करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको पेंशन मिल जाएगी। और बात करूं मैं अटल पेंशन योजना के तहत 60 वर्ष की उम्र के बाद आपको कम से कम 1000 रुपये और अधिकतम 5000 रुपये की मासिक पेंशन मिल सकती है। जो भी आपका इन्वेस्टमेंट होगा उस पर डिपेंड करेगी कितनी पेंशन आपको मिलने वाली है। तो याद में रखना है, सवाल इस प्रकार बनता है कि अटल पेंशन योजना के तहत मिनिमम कितने रुपए की मासिक पेंशन मिलती है, तो मिनिमम 1000 रुपये की और अधिकतम कितने की, तो वो है 5000 रुपये की। उम्र सीमा 18 से 40 वर्ष है। किनको मिलती है? जो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं उनको। और ये पेंशन पाने के लिए कम से कम 20 वर्ष का निवेश भी होना जरूरी। तो सभी फैक्ट मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट देखते हैं अपन दोस्तों, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अक्सर यहाँ से सवाल आते रहते हैं एग्जाम्स में। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना है, इसकी शुरुआत हुई थी 22 जनवरी 2015 को। कहाँ से शुरुआत हुई बहुत बार पूछा जाता है, तो पानीपत हरियाणा से शुरुआत हुई थी, क्योंकि नाम से आपको पता है पानी हरियाणा में जो लिंगानुपात है, सेक्स रेशियो है, वो भारत में सबसे कम है, इसलिए यहाँ से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत पानीपत से हुई थी 22 जनवरी 2015 को।
और इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य भी यही है कि लैंगिक समानता को बढ़ावा देना एवं लिंगानुपात को ऊपर उठाना। जो योजना की शुरुआत की गई थी वो तो आपकी 22 जनवरी 2015 को हो गई। सवाल आ जाता है कौन से मंत्रालय की ये संयुक्त पहल है, तो यहाँ पर तीन मंत्रालय हैं, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। तीन मंत्रालयों की संयुक्त पहल है और निम्न लिंगानुपात वाले 100 जिलों में इस योजना को सबसे पहले शुरू किया गया था। और जब ये योजना लॉन्च हुई थी उस समय माधुरी दीक्षित को इस अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। और उसके बाद देखिए यहाँ पर हरियाणा में ये तो हो गई आपकी केंद्रीय योजना है जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और फिर साक्षी मलिक को भी हरियाणा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को। और पूरी जो केंद्रीय योजना का सबसे पहले बनाया गया था वो माधुरी दीक्षित को बनाया गया था। और ये योजना है 22 जनवरी 2015 को शुरू की गई थी पानीपत हरियाणा से। अगला सवाल देखिए यहाँ पर दोस्तों, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना एग्जाम में एनटीपीसी में दो बार इससे दो सवाल आ चुके हैं इससे। तो एक तो आया है कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है, दूसरे आया है शुरुआत कब हुई थी, और दूसरा है कौन से मंत्रालय ने की थी। तो शुरुआत दोस्तों 15 जुलाई 2015 को हुई थी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, और मंत्रालय है कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय या फिर skill development and entrepreneurship ministry. और इसका जो मुख्य उद्देश्य है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, नाम से आप कह सकते हो कि वर्ष 2000, मुख्य उद्देश्य क्या हो जाएगा, वर्ष 2020 तक 1 करोड़ से अधिक युवाओं को कौशल प्रशिक्षण उपलब्ध कराना। और ये जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है इसका उद्देश्य ऐसे लोगों को रोजगार देना जो कि कम पढ़े लिखे हो या फिर बीच में स्कूल छोड़ चुके हो, तो उनको सबसे पहले कौशल प्रशिक्षण उपलब्ध करना, फिर रोजगार का सृजन करना। दो हज़ार बाईस, बीस तक 1 करोड़ से अधिक यहाँ पर टारगेट रखा गया था जब ये लॉन्च हुई थी 15 जुलाई 2015 को। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर दोस्तों, जो योजना है वो है स्टैंड अप इंडिया स्कीम। तो स्टैंड अप इंडिया स्कीम की जो शुरुआत हुई थी 5 अप्रैल 2016 को हुई थी। मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, तो ये वित्त मंत्रालय की पहल है स्टैंड अप इंडिया स्कीम, जो उद्देश्य है देश में कारोबार को बढ़ाना। और इस योजना में स्पेशल जो सवाल पूछा जाता है कि अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग और महिला कारोबारियों के लिए कौन सी योजना है, तो ये है स्टैंड अप इंडिया स्कीम है, जिसमें लोन दिया जाता है दोस्तों। इसके तहत 10 लाख रुपए से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का लोन दिया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है कि स्टैंड अप इंडिया स्कीम के तहत कितने रुपए का अधिकतम लोन दिया जा सकता है, तो 1 करोड़, न्यूनतम यहाँ पर 10 लाख रुपए से लेकर। उद्देश्य यहाँ पर कारोबार को बढ़ाना, और इसमें स्पेशल ये योजना अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग और महिला कारोबारियों को ये लाभ मिलता है, जो मंत्रालय मैंने आपको बता दिया 5 अप्रैल 2016 को लॉन्च हुई थी। सुकन्या समृद्धि योजना है एनटीपीसी में, इससे सवाल आ चुका है। तो शुरुआत हुई थी 22 जनवरी 2015 को सुकन्या समृद्धि योजना को पीएम नरेंद्र मोदी ने पानीपत हरियाणा से लड़कियों की उच्च शिक्षा और उनके विवाह के लिए एक राष्ट्रीय लघु बचत योजना। सवाल आया था सुकन्या समृद्धि योजना किससे संबंधित है, तो ये बच्चियों के किसके लिए है, लड़कियों के लिए है, लड़कियों की उच्च शिक्षा के लिए। इसमें जब है उस मतलब जब उनका जन्म होता है तो 10 वर्ष से पहले की उम्र तक उनका एक छोटा लघु बचत अकाउंट बनाकर ये सेविंग की जा सकती है। सुकन्या समृद्धि योजना के तहत है, जो कि 22 जनवरी 2015 को नरेंद्र मोदी ने पानीपत से लॉन्च की थी। तो एक तरीके से बेटियों की योजना हो जाएगी जो लघु बचत योजना रहती है, छोटी बचत योजना है, जिसमें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत इस योजना को लॉन्च किया गया है। और इसमें यहाँ पर मैं बात करूँ तो योजना के तहत खाता किसी गर्ल चाइल्ड के जन्म से 10 साल से पहले की उम्र में अकाउंट खोला सकते हैं। कम से कम 250 रुपये के साथ अकाउंट, मिनिमम 250 रुपये का अकाउंट आपको खोलाना होगा। और फिर आपकी मेच्योरिटी हो जाएगी 18 साल की उम्र के बाद या फिर 21 वर्ष की उम्र के बाद है, इसमें आप रकम है वो निकाल सकते हो। अगला यहाँ पर देखते हैं योजना प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है, वो शुरुआत 9 मई 2015 को कोलकाता में हुई थी। मंत्रालय की बात करें तो फाइनेंस वित्त मंत्रालय हो जाएगा। और इसमें कुछ योग्यता है कि फॉर्म के लिए प्रधानमंत्री जीवन ज्योति के अप्लाई आवेदन के लिए आयु सीमा 18 से 50 वर्ष रखी गई है। और पॉलिसी की मैच्योरिटी है वो उम्र है वो 55 साल है, 18 से 50 वर्ष तक आप इसमें आवेदन कर सकते हो। और फिर उसकी परिपक्वता है वो 55 वर्ष की उम्र है। और ये योजना जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है, सालाना प्रीमियम 330 रुपये आपके सालाना प्रीमियम रहेगा। एग्जाम में सवाल यहाँ से आ जाता है, प्रीमियम से आता है, आयु सीमा से आता है, शुरुआत से आता है, मिनिस्ट्री से आता है, तो जहाँ से सवाल आता है वो सभी कवर कर रहे हैं अपन। और बीमा कवर की अवधि के दौरान यदि सदस्य की मौत हो जाती है तो 2 लाख रुपए की राशि उनके परिजनों को प्राप्त होगी। तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना में कितने का बीमा मिलने वाला, 2 लाख रुपए का है, सालाना प्रीमियम, प्रीमियम है 330 रुपये का है, 1850 वर्ष की उम्र के बाद और 55 वर्ष में आपकी मैच्योरिटी रहती है। इसमें शुरुआत 9 मई 2015 को हुई थी कोलकाता से। एक धरोहर गोद लो योजना, तो ये योजना 27 सितंबर 2017 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने, मंत्रालय है पर्यटन मंत्रालय, उनकी योजना का यहाँ पर शुभारंभ किया था राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 27 सितंबर 2017 को। विश्व पर्यटन दिवस रहता है जो 27 सितंबर को, तो इनका मंत्रालय पूछ लिया जाता है एक धरोहर गोद लो योजना, तो पर्यटन मंत्रालय हो जाएगा। और उद्देश्य है, नाम से स्पष्ट है, धरोहर है उसका संरक्षण करना है, ऐतिहासिक और जो सांस्कृतिक महत्व के स्मारक हैं उनके रख रखाव पर ध्यान केंद्रित करने के लिए ये योजना लॉन्च की गई थी, एक धरोहर गोद लो योजना 27 सितंबर 2017 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा। अगली योजना दोस्तों प्रधानमंत्री वय वंदना योजना है, तो इसकी शुरुआत है वो 4 मई 2017 को हुई थी। और वैसे ये घोषणा हो गई थी 4 मई 2017 को, और फिर उसकी लॉन्चिंग है वो केंद्रीय वित्त मंत्री उस समय अरुण जेटली के द्वारा 21 जुलाई 2017 को हुई थी लॉन्चिंग। और ये योजना दोस्तों जीवन बीमा निगम के माध्यम से लागू की गई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है, जरूर देख लेना एग्जाम की दृष्टि से। सवाल आ जाता है प्रधानमंत्री वय वंदना योजना ही किन के माध्यम से लागू की गई है, तो आप कहेंगे एलआईसी जीवन बीमा निगम के माध्यम से। और इस योजना के लिए यहाँ पर 60 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को उनके द्वारा निवेशित राशि पर 8% का वार्षिक जो इंटरेस्ट रेट है वो 10 वर्षों तक सुनिश्चित किया गया है। तो 60 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को यहाँ पर लाभ मिलने वाला है। तो इसमें जो निवेश करना है वो 60 वर्ष या इससे अधिक के सीनियर सिटीजन इसमें है वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में जो एलआईसी के माध्यम से लागू की गई है।
और फिर यहाँ पर बात करूँ कितने रुपए निवेश कर सकते हैं, तो एक व्यक्ति न्यूनतम 1.5 लाख और अधिकतम से अधिकतम 15 लाख रुपए इसमें निवेश है वो इन्वेस्टमेंट, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। और इस योजना के अंतर्गत निवेश की अंतिम तिथि है वो पहले 31 मार्च 2020 थी, उसको बढ़ाकर 31 मार्च 2023 है वो कर दिया गया है। तो ये जो इम्पोर्टेंट योजना हो जाती है वय वंदना योजना। तो इसमें आपको इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है, एक तो कब ये लॉन्च हुई है और सेकंड यहाँ पर किन के माध्यम से, तो एलआईसी के माध्यम से, अधिकतम कितने का निवेश, न्यूनतम कितने का निवेश है, कितने वर्ष से निवेश है वो किया जा सकता है। अगला देखिए प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना। तो प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना शुरुआत 1 जनवरी 2017 को महिला और बाल विकास मंत्रालय के द्वारा ये योजना है वो संचालित की जा रही है। और इसमें मातृत्व सहयोग योजना के नाम से, देखिए पहले इसका नाम था प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना है, ये पहले मातृत्व सहयोग योजना है और इसका नाम बदलकर बाद में प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना कर दिया गया है। इसके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट ये लाइन आपको देखना है, एग्जाम में पूछा जाता है, टीसीएस ने एसएससी में पूछा हुआ सवाल है कि इस योजना के अंतर्गत गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को प्रथम जीवित जन्म के लिए छह हजार रुपये की मदद प्रदान की जाती है। कितने हजार रुपये की इस योजना के तहत मदद प्रदान की जाती है प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के तहत? तो छः हज़ार रुपये के, और छः हज़ार रुपये में भी तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये दिए जाते हैं और शेष एक हज़ार रुपये की राशि जननी सुरक्षा योजना के अंतर्गत मातृत्व लाभ की शर्तों के अनुरूप है वो प्रसूति करवाने के बाद दी जाती है, जन्म लेने के बाद दी जाती है। तो ये टोटल छः हज़ार रुपये की आपको याद में रखना है, यहाँ पर सहायता की जाती है प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना में, जो एक जनवरी 2017 को महिला और बाल विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई थी, संचालित की जा रही है ये योजना। और आवेदन करने के लिए न्यूनतम आयु है वो 19 वर्ष की तो होनी ही चाहिए। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, शॉर्ट में बोलूँ तो सौभाग्य, तो सौभाग्य में बहुत बार फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, तो प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य हो जाती है। ये दोस्तों जो लॉन्च हुई थी इसकी घोषणा हो गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी, 25 सितंबर 2017 को दिल्ली में की थी। और ये 25 सितंबर 2017 को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर इसकी घोषणा की गई थी। और इसका उद्देश्य है प्रधानमंत्री सहज बिजली, मतलब जो देश के सभी अविद्युतीकृत, जहां पर इलेक्ट्रिसिटी अभी तक नहीं आई है, तो लगभग 4 करोड़ परिवारों के लिए निःशुल्क विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराने के लिए ये योजना प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य योजना है वो नाम दिया गया है। तो जो भी अविद्युतीकृत लगभग 4 करोड़ परिवार हैं उनको फ्री में विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराने की ये योजना है। और जिन लोगों का नाम साल 2011 की सामाजिक आर्थिक जनगणना में आया हुआ उस लिस्ट में, उन्हें ही सौभाग्य योजना के तहत मुफ्त बिजली कनेक्शन है वो दिया जाता है। और इस योजना पर टोटल खर्च का है वो 16,320 करोड़ रुपए का अनुमान है, इतने करोड़ रुपए का। और ग्रामीण क्षेत्रों में एक और इम्पोर्टेंट योजना दोस्तों, जो ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युतीकरण के लिए दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना है, तो इसको भी मैंने इसके साथ ऐड कर दिया, वैसे ये अलग योजना है, तो ये भी इलेक्ट्रिसिटी के हैं। सवाल आ जाता है कि प्रधानमंत्री सॉरी दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना है वो किससे संबंधित है? तो ये योजना भी दोस्तों ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युत वितरण की अवधि में सुधार का लक्ष्य इसमें है और साथ ही साथ अधिक मांग के समय में लोड की कमी, उपभोक्ताओं को मीटर के अनुसार खपत पर आधारित बिजली देना, बिल में सुधार और ग्रामीण क्षेत्रों में बिजली की अधिक सुविधा दी जा सकती है। तो ये योजना है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना है, ये भी बिजली से संबंधित है, जो ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युत वितरण है उनके सुधार से संबंधित योजना हो जाती है। तो दोनों ही योजना आपकी इलेक्ट्रिसिटी की हो जाती है, किससे संबंधित है। और सौभाग्य योजना स्पेशली जो 25 सितंबर 2017 को लॉन्च हुई थी मुफ्त बिजली कनेक्शन की। अगला देखते हैं अपन योजना दीनदयाल स्पर्श योजना। तो स्पर्श की यहाँ पर फुल फॉर्म देख लीजिए सबसे पहले। तो स्पर्श हो जाता है आपके scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby. मतलब क्या हो गया कि जो दीनदयाल स्पर्श योजना है ये आपकी जो टिकट, डाक टिकट संग्रह है उनको प्रोत्साहन देने के लिए 3 नवंबर 2017 को संचार मंत्री मनोज सिन्हा के द्वारा शुभारंभ किया गया है दीनदयाल स्पर्श योजना, जो कि डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देती है। और इसकी फुल फॉर्म में भी यहाँ पर है स्कॉलरशिप फॉर, किनको स्कॉलरशिप दी जाएगी, जो promotion of aptitude and research in stamp को कलेक्ट करने की जो अभिरुचि है वो कैंडिडेट हैं। और इसमें कौन से विद्यार्थी जो कक्षा 6 से कक्षा 9 तक के उन बच्चों को वार्षिक छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी जिनका एक तो शैक्षणिक रिकॉर्ड अच्छा है, सेकंड उन्होंने डाक टिकट संग्रह को एक रुचि के रूप में चुना है। और कितने के यहाँ पर स्कॉलरशिप दी जाती है, तो पाँच सौ रुपये प्रति माह की दर से छः हज़ार रुपये प्रतिवर्ष स्कॉलरशिप दी जाती है। अब बढ़ते हैं अपन अगली योजना की तरफ, वो है नमामि गंगे योजना है जो कि लॉन्च हुई थी दोस्तों, शुरुआत हुई थी 10 जुलाई 2014 को और मंत्रालय है, काफ़ी बार एग्जाम में आता है। नमामि गंगे योजना का मंत्रालय केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय है। इसका उद्देश्य है गंगा नदी के प्रदूषण को समाप्त करना और नदी को पुनर्जीवित करने के लिए। और इस योजना के लिए शुरुआत में दो हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए आवंटित हुए थे और इस परियोजना को जब लॉन्च हुई थी लक्ष्य रखा गया था 2020 तक का। और हाल ही में इस योजना के लिए 45 अरब रुपए का ऋण है वो विश्व बैंक के द्वारा 5 वर्ष की अवधि के लिए मंजूर भी किया गया है। तो ये नमामि गंगे योजना जो 10 जुलाई 2014 को मंत्रालय केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय के द्वारा 2020 तक का टारगेट रखा गया था इसके लिए। अगला देखते हैं अपन योजना जो आयुष्मान भारत योजना है या फिर इसका अन्य नाम प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कह सकते हो आप। तो काफी इंपॉर्टेंट योजना है ये भी। तो शुरुआत हुई है 23 सितंबर 2018 को, कहाँ से? रांची झारखंड से। तो आयुष्मान भारत योजना या प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत 23 सितंबर 2018 को रांची झारखंड से हुई है। जो मंत्रालय है इसके संचालन के लिए वो है ministry of health and family family welfare हो जाता है। और ये विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है आयुष्मान भारत योजना। और इस योजना का जो उद्देश्य है वो आर्थिक रूप से कमजोर लोग जो बीपीएल परिवार के लोग हैं उनको स्वास्थ्य बीमा मुहैया कराना, तो एक बीमा योजना हो जाती है। और इस योजना में कैंसर और हृदय रोग जैसी गंभीर बीमारियों सहित टोटल 1300 बीमारियों को शामिल किया गया है। और इम्पोर्टेंट फैक्ट ये दोनों हैं, ये वाला स्पेशली कि इसमें प्रत्येक परिवार को हर साल 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाता है। तो सवाल आता है कि आयुष्मान भारत योजना के तहत कितने रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है? तो प्रत्येक परिवार को हर वर्ष 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा। और ये 23 सितंबर 2018 को रांची झारखंड से लॉन्च हुई विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है। और 10 करोड़ बीपीएल धारक परिवार लगभग इसमें लगभग 50 करोड़ लोग इस योजना का प्रत्यक्ष लाभ है वो उठा सकेंगे। और यहाँ पर एक और जो इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दूं कि प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना है, इसकी घोषणा वर्ष 2003 में की गई थी। तो ये योजना दोनों ही अलग-अलग हैं, तो ये काफ़ी पुरानी है, तो मैंने बता दिया फैक्ट आपको। प्रधानमंत्री अन्नदाता सुरक्षा योजना, तो प्रधानमंत्री अन्नदाता सुरक्षा योजना है शुरुआत किसानों को अपनी उपज का उचित मूल्य प्रदान करने के लिए 12 सितंबर 2018 को इसकी शुरुआत की गई थी। और इसका जो उद्देश्य है कि किसान जितने भी हैं उनको उपज का उचित मूल्य मिल सके। और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री अन्नदाता सुरक्षा योजना को यहाँ पर मंजूरी दी है 12 सितंबर 2018 को। और इस योजना में किसानों के लिए उचित मूल्य सुनिश्चित करने की व्यवस्था की गई है जो भी उनकी उपज होती है। इसके अंतर्गत तीन प्रमुख घटक हैं: मूल्य समर्थन योजना, मूल्य न्यूनतम भुगतान योजना, निजी खरीद एवं स्टॉकिस्ट योजना। तो ये हो गई प्रधानमंत्री अन्नदाता सुरक्षा योजना 12 सितंबर 2018 को किसानों को उचित मूल्य प्रदान करने के लिए। अमूर्त योजना, तो अमूर्त योजना की बात करें तो इसका मतलब क्या हो जाता है? अमूर्त का मतलब अटल मिशन फॉर रिजुवेंट हो जाता है। तो अमूर्त का आपको एक तो फुल फॉर्म याद रखना है, अटल मिशन फॉर रिजुवेंट है। और शुरुआत हुई थी ये दोस्तों 24 जून 2015 को शुरुआत हुई थी। और इस योजना के तहत 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले 500 से अधिक सिटी में जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए बुनियादी सुविधाएं जैसे जल आपूर्ति, सीवरेज, शहरी परिवहन, पार्क प्रदान करना, ये इस योजना के प्रमुख उद्देश्य हो जाते हैं, जो 24 जून 2015 को अमृत योजना लॉन्च हुई थी। प्रधानमंत्री आवास योजना नेक्स्ट देख लेते हैं। तो ये 25 जून 2015 को शुरुआत हुई थी आवास योजना की। कब हुई थी? 25 जून 2015 को। और इस योजना का जो प्रमुख नारा था कि हाउसिंग फॉर ऑल, यानी सबके लिए आवास के नाम से भी इसे जाना जाता है। हाउसिंग फॉर ऑल प्रधानमंत्री आवास योजना 2015 जून 25 जून 2015 को लॉन्च हुई थी। और इसमें जो टारगेट रखा गया था वो 2022 तक 2 करोड़ नए आवास का निर्माण करने का लक्ष्य रखा गया है। उदय योजना की बात करें तो ये हो जाएगा आपकी उज्ज्वल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना।
तो एक तो आपको उदय का full form Ujjwal discom assurance योजना हो जाती है। शुरुआत 5 नवंबर 2015 को हुई थी और उद्देश्य जो उदय योजना के हैं वो बिजली उदय कर देना, बिजली वितरण कंपनी है उनका वित्तीय सुधार एवं घाटों में उबारना है। तो बिजली वितरण कंपनी है जो भी डिस्कॉम रहती हैं उनके वित्तीय सुधार की योजना है उदय योजना है, 5 नवंबर 2015 को शुरू की गई थी। अब देख लेते हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण एक दो अलग, एक तो ये अन्य योजना अलग है और ये वाली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अलग है। ये तो काले धन वाली है जो कि 17 दिसंबर 2016 को इसकी शुरुआत हुई थी। केंद्र सरकार ने काला धन रखने वालों के लिए नई योजना जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है इसकी शुरुआत की थी। 17 दिसंबर 2016 को शुरुआत हुई थी। मतलब जो भी काला धन था छिपा रहे थे, टैक्स नहीं पे कर रहे थे, तो इस योजना के अंतर्गत काले धन का 50% टैक्स देकर सफ़ेद किया जा सकता है। तो काले धन को इलीगल जो उनके पास मनी है उसको लीगल कर सकते हैं। शर्त ये रहेगी 50% आप टैक्स दे दो और लीगल में कन्वर्ट कर दो। तो ये योजना 31 मार्च 2017 तक थी, 17 दिसंबर 2016 को लागू हुई थी। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है जो कि स्पेशली ये इनकम टैक्स की ओर से हैं, जो काला धन है उसको सफ़ेद करने के लिए 50% टैक्स देकर और इस योजना के अंतर्गत हुए खुलासे पर 50% टैक्स और जुर्माना लगेगा। बाकी की 25% रकम 4 साल के लिए बैंक में जमा रहेगी जिस पर कोई ब्याज नहीं लगेगा। अब देखते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। जो ये योजना है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ये 13 जनवरी 2016 को मध्य प्रदेश के शेरपुर जो जिला सीहोर है वहाँ से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत की थी। 13 जनवरी 2016 को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश की शेरपुर से हुई है और इस योजना ने 2010 में लागू की गई संशोधित फसल बीमा योजना का स्थान लिया है। इससे पहले 2010 में थी एक फसल बीमा योजना, उसको प्रतिस्थापित किया है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना तो 2016 वाली है। और इसके तहत इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि खरीफ की सभी फसलों और तिलहन के लिए अधिकतम 2% एवं 1.5% की दर से बीमा होता है। और जो रबी की फसल और तिलहन के साथ ही जो व्यावसायिक फसल है और जो फल और सब्जियों के लिए 5% का वार्षिक प्रीमियम पर बीमा होता है। तो खरीफ के लिए 2% है, रबी के लिए 5% का प्रीमियम पर बीमा होता है। और ये योजना 13 जनवरी 2016 को मध्य प्रदेश से लॉन्च हुई है। और यदि 33% या इससे अधिक फसल नष्ट हुई है तो किसानों को यहाँ पर मुआवजा दिया जाएगा। 33 या अधिक परसेंटेज पर फसल नष्ट होती है तो इस प्रीमियम के अकॉर्डिंग उनको मुआवजा दिया जाता है, जो पहले इनको प्रीमियम देना पड़ता है। देखिए इस योजना आने के बाद क्या हुआ, तो इससे पहले जो प्रीमियम उनको मुआवजा मिलता था उस केस में मिलता था जब कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए या फिर बेमौसम कोई बरसात हो जाए और उसमें भी 50% या उससे अधिक जब फसल का नुकसान होता था उस केस में मुआवजा मिलता था और प्राकृतिक आपदा आने पर। लेकिन जब ये योजना आ गई है आपकी 2016 में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, इसमें आपकी बिना प्राकृतिक आपदा के और 33% या इससे अधिक फसल नष्ट हो जाती है, 50% का जरूरी नहीं है, उस केस में भी मुआवजा दिया जा सकता है। अगला देखते हैं अपन राष्ट्रीय धरोहर विकास एवं संवर्धन योजना है, जिसको आप कह सकते हो शॉर्ट में हृदय। सवाल आ जाता है हृदय योजना है वो किससे संबंधित है, तो हृदय योजना मतलब heritage city development and augmentation योजना है। ये केंद्रीय शहरी विकास मंत्री एम वेंकैया नायडू के द्वारा 21 जनवरी 2015 को इसकी शुरुआत की गई थी। शहरी विकास मंत्रालय की ओर से यहाँ पर एम वेंकैया नायडू ने 21 जनवरी 2015 को हृदय योजना की शुरुआत की थी, जो विरासत शहर विकास और विस्तार योजना है। और इसमें विरासत शहर के समग्र विकास के लिए शहरी विकास मंत्रालय ने हृदय योजना का शुभारंभ, ये मंत्रालय याद रखना आपको। और इस योजना के पहले चरण में 12 शहरों को शामिल किया गया है। पहले चरण में 12 शहरों को जो हृदय योजना में शामिल किया गया है, क्योंकि एनटीपीसी में सवाल आ चुका कि जो स्मार्ट सिटी मिशन है उसमें प्रथम चरण में कितनी सिटी को शामिल किया गया था। इस प्रकार इस हृदय में भी प्रथम चरण में 12 सिटी को शामिल किया गया है। तो ये फैक्ट भी मैं कवर कर लिया। अगली देखिए योजना जो प्रसाद योजना है, एक तो प्रसाद योजना की आप फुल फॉर्म देख लीजिए, तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन ड्राइव, ये इंग्लिश में हो जाती है आपकी। और मंत्रालय बहुत बार पूछ लिया जाता है, तो ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा संचालित है। 2014-15 में इसकी शुरुआत हुई थी। जो धार्मिक पर्यटन स्थल हैं उनको समृद्ध करने के लिए देश भर के जितने भी तीर्थ स्थल हैं उनकी पहचान और विकास पर केंद्रित ये योजना है। अगला देखिए मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, जो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम है, तो ये योजना मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ से 19 फरवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा फरवरी 19 फरवरी 2015 को मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत है राजस्थान के गंगानगर जिले के सूरतगढ़ से हुई है। मिनिस्ट्री हो जाती है ministry of agriculture and farmer welfare मंत्रालय है। और उद्देश्य जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का है वो देश भर में कृषि क्षेत्र में मिट्टी की सेहत पर ध्यान दें। नाम से स्पष्ट इसका उद्देश्य जो मिट्टी की सेहत है उस पर ध्यान देना है, उनके पोषण पर ध्यान देना है, जो मिट्टी को आवश्यक पोषण तत्व है उसकी उपलब्धता करना, जिससे मिट्टी की जो उर्वरक क्षमता है, उत्पादन क्षमता है उसको बढ़ाया जा सके। और इस योजना के द्वारा मिट्टी की जांच हेतु किसान को कार्ड दिए गए और ये कार्ड 3 वर्ष तक है वो वैलिड है। जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का नारा है वो है स्वस्थ धरा खेत हरा। और ये देखिए यहाँ पर मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना तो हो गई। अब मैं बात करूं कुछ इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट की, तो विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 दिसंबर को। 20 दिसंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र सभा ने 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस घोषित किया है और 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया है। तो ये दोनों अलग एक्स्ट्रा फैक्ट हो गई। अब देखते हैं अपन अगली योजना है जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयते कार्यक्रम। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयते कार्यक्रम है, ये 16 अक्टूबर 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी शुरुआत नई दिल्ली में की थी। इसका उद्देश्य स्पष्ट आप देख सकते हो, श्रम, तो श्रम क्षेत्र में पारदर्शिता, जो लेबर सेक्टर है उसमें पारदर्शिता लाकर देश के श्रमिक हैं जितने भी उनकी दशा सुधारने हेतु देश में औद्योगिक विकास हेतु अनुकूल माहौल तैयार करने के लिए ये योजना बनाई गई है। तो ये जो आपकी पंडित दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयते कार्यक्रम है 16 अक्टूबर 2014 को लॉन्च किया गया है। स्पेशली जो श्रमिक हैं उनकी दशा को सुधारने के लिए और योजना के तहत भविष्य निधि के सभी सदस्यों को यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जारी करने की भी घोषणा हुई थी। और ये सभी प्रधानमंत्री ने उद्योगों में इंस्पेक्टर राज खत्म किया था और श्रम संबंधी आंकड़ों के लिए श्रम सुविधा नाम से एक पोर्टल शुरू करने की भी इसमें घोषणा की थी। बढ़ते हैं अगली आपके स्कीम की तरफ, वो है स्मार्ट सिटी मिशन। एनटीपीसी में सवाल आ चुका है इससे भी। तो देश भर में कुल मिलाकर 100 सबसे पहले जो स्मार्ट सिटी मिशन है ना, इसमें जो टारगेट रखा गया था वो 100 चुनिंदा शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए स्मार्ट सिटी मिशन का शुभारंभ किया गया था 25 जून 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। स्मार्ट सिटी मिशन का शुरुआत 25 जून 2015 को एक हंड्रेड जो चुनिंदा सिटी है उनको स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए, और सरकार सबसे पहले 1 सितंबर 2015 को ये लिस्ट लेके आए थे, 100 शहरों की सूची बनाई थी जिसको स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी के रूप में कन्वर्ट करना था। अब देखिए यहाँ पर इस मिशन के तहत जो सवाल एग्जाम में एनटीपीसी में आया है कि प्रथम चरण में टोटल कितने शहरों का चयन किया गया था, तो इस मिशन के लिए 20 शहरों का पहली सूची में जनवरी 2016 में चयन किया गया था। फिर यहाँ पर सेकेंड लिस्ट में कितने सिटी का चयन हुआ था, तो 13 शहर थे सेकेंड लिस्ट में, और फिर तीसरी लिस्ट में 2016 में ये थे सेकेंड लिस्ट मई 2016 में, जनवरी 2016 में प्रथम थी, और 27 शहरों को तीसरी सूची में सितंबर 2016 में जारी की गई थी। तो प्रथम सूची में जो पूछा गया था एनटीपीसी में 20 सिटी हो जाएगी, सेकंड में 13 और फिर आपकी तीसरी में 27, और जो लास्ट सूची है, लास्ट पांचवी है, चौथी में 30 शहरों को फिर शामिल किया गया 23 जून 2017 को, और पांचवी सूची जो 10 शहरों को 19 जनवरी 2018 को ये जारी की गई थी। प्रथम सूची में भुवनेश्वर टॉप किया था, जो टोटल 20 सिटी थी आपकी प्रथम सूची में जारी की गई थी, उसमें भुवनेश्वर ने टॉप किया था। और मैं बात करूं जो सौवां शहर था, अंतिम मैंने बताया यहाँ पर टोटल 100 शहरों को चयन किया गया था, तो सौवां शहर कौन सा था, तो ये 20 जून 2018 को शिलोंग जो मेघालय की सिटी है, इसको स्मार्ट सिटी मिशन हेतु चयन किया गया था। अब देखिए, और इसमें एक इंपॉर्टेंट अन्य फैक्ट भी मैंने ऐड कर दिया है कि प्रथम ग्रीनफील्ड इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी कौन सी भारत की, तो ये औरंगाबाद महाराष्ट्र से है, तो ये अलग है, स्मार्ट सिटी मिशन से नहीं है, लेकिन एक अलग एक्स्ट्रा फैक्ट था करंट से संबंधित कि प्रथम ग्रीनफील्ड इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी है भारत की Aurangabad Maharashtra. Skill India mission next योजना आ जाती है, जिसकी शुरुआत है वो 15 जुलाई 2015 को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है। स्किल इंडिया मिशन है मिनिस्ट्री यहाँ पर वही आपके कौशल विकास वाले स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप मंत्रालय, इसका उद्देश्य है देश के युवाओं को वैश्विक चुनौतियों से निपटने के लिए कौशल एवं योग्यता उपलब्ध कराने के लिए। तो देश के जो युवा हैं उनको कुशल बनाकर रोजगार अवसरों को बढ़ाना इसका प्रमुख उद्देश्य है। स्किल इंडिया मिशन का 15 जुलाई 2015 को नई दिल्ली में लॉन्च हुई थी। इसमें दोस्तों एक लक्ष्य रखा गया है कि इस मिशन के तहत 2022 तक 30 करोड़ युवाओं को प्रशिक्षित करने का, ट्रेन करने का लक्ष्य है 2022 तक स्किल इंडिया मिशन के तहत है। और सचिन तेंदुलकर और प्रियंका चोपड़ा को स्किल इंडिया मिशन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, तो ये लॉन्च हुई थी आपके पीएम मोदी जी के द्वारा 8 मई 2015 को कोलकाता में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का लॉन्च किया गया था। कब? 8 मई 2015 को। अब इसमें इंपॉर्टेंट जहां से सवाल पूछे जाते हैं, एक तो कितने रुपए का दुर्घटना बीमा यहाँ पर होता है, तो इसमें दुर्घटना से मृत्यु या स्थायी अपंगता के केस में 2 लाख रुपए का लाभार्थी को ये राशि उपलब्ध कराई जाती है। और आंशिक अपंगता के केस में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत 1 लाख रुपए की राशि लाभार्थी को उपलब्ध कराई जा सकती है। एनटी यहाँ पर टीसीएस कंपनी के द्वारा एसएससी में पूछा हुआ सवाल है कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत कितने लाख रुपए का बीमा प्रदान कराया जाता है, तो इसमें दुर्घटना से मृत्यु हो जाती है, स्थायी अपंगता है, उस केस में 2 लाख रुपए का, आंशिक अपंगता के केस में 1 लाख रुपए का लाभार्थी को ये राशि उपलब्ध कराई जाती है। आयु सीमा है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत आवेदन की वो 18 से 70 वर्ष आयु सीमा है। और इस योजना का सालाना प्रीमियम एग्जाम में पूछा और सवाल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, दोनों ही फैक्ट है ये, यहाँ से ही सवाल आते हैं इस योजना में। तो इस योजना का सालाना जो प्रीमियम है वो 12 रुपये है, एक साल में 12 रुपये प्रीमियम और 2 लाख का अधिकतम बीमा। और बीमा अवधि एक वर्ष, प्रतिवर्ष इसका आपको नवीकरण करना होगा, 1 जून से 31 मई तक इसकी अवधि रहती है। अब देखिए अगली जहां से बहुत बार एग्जाम में सवाल आया, न जाने कितनी बार मिशन इंद्रधनुष की पूछा जाता है किससे संबंधित योजना, तो ये एक टीकाकरण की योजना है जो शुरुआत मिशन इंद्रधनुष की हुई है। वो सुशासन दिवस के अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा के द्वारा 25 दिसंबर जो गुड गवर्नेंस डे है 25 दिसंबर, जो अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती है 25 दिसंबर 2014 से इसको मनाया जा रहा है सुशासन दिवस को। और 25 दिसंबर 2014 को ही मिशन इंद्रधनुष योजना का शुभारंभ किया गया है केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा जी के द्वारा 25 दिसंबर 2014। तो ये तो हो गया इसके शुभारंभ पर जो 25 दिसंबर 2014 को किया गया है मिशन इंद्रधनुष का सुशासन दिवस पर। अब देखिए इसका जो उद्देश्य है वो जो इस योजना का जब शुभारंभ किया गया था उस समय इसका उद्देश्य था कि 2020 तक देश के सभी बच्चों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया। तो ये एक टीकाकरण की योजना है। और इंद्रधनुष नाम क्यों दिया गया है कि आपको पता है रेनबो इंद्रधनुष में टोटल 7 कलर होते हैं और इस टीकाकरण में भी 7 बीमारियों का टीका है वो लगाया जाता है। तो इसमें बच्चों को 7 प्रकार के टीके जो बीमारियां हैं एग्जाम में आ जाता है कौन सी बीमारी शामिल नहीं है जो मिशन इंद्रधनुष के अंतर्गत टीकाकरण में, तो डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियो, तपेदिक है, खसरा तथा हेपेटाइटिस बी की इसमें टीके लगाए जाते हैं। मिशन इंद्रधनुष के तहत 2020 तक का टारगेट रखा गया था। 25 दिसंबर 2014 को लॉन्च किया गया था। प्रथम चरण में 201 जिले इसमें ये योजना संचालित की गई थी, जहाँ 50 परसेंटेज से कम टीकाकरण था वहां पर सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी 201 जिलों से और सेकेंड चरण में दो सौ सत्तानवे जिलों को इसमें शामिल किया गया था। ये मिशन इंद्रधनुष है। उसके बाद इसी के तहत सघन मिशन इंद्रधनुष है और मिशन इंद्रधनुष 2.0 भी लॉन्च हुआ था। तो सघन मिशन इंद्रधनुष की बात करें तो प्रधानमंत्री के द्वारा सघन मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम का शुभारंभ 8 अक्टूबर 2017 को गुजरात से किया गया था, इसी मिशन इंद्रधनुष के तहत में। और इस कार्यक्रम के तहत क्या किया गया कि भारत भारत सरकार द्वारा 2 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे और उन गर्भवती महिलाओं तक पहुंचने का लक्ष्य निर्धारित किया गया टीकाकरण का, जहां पर यह सुविधा नहीं थी। और इस विशेष अभियान का फोकस था 2020 के बजाय दिसंबर 2018 तक 90% से अधिक पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करना लक्ष्य रख दिया गया था सघन मिशन इंद्रधनुष के तहत, जो 8 अक्टूबर 2017 को जो भी बच्चे हैं और गर्भवती महिला हैं, बच्चे जो 2 वर्ष से कम आयु के हैं, उनका टीकाकरण करना जहां पर ये सुविधा नहीं पहुंची थी। और 2018 तक का यहाँ पर दिसंबर 2018 तक 90% टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया था। और फिर यहाँ पर आ गया मिशन इंद्रधनुष 2.0। तो ये दोस्तों जो मिशन इंद्रधनुष 2.0 है ये 2 दिसंबर 2019 को सघन टीकाकरण मिशन इंद्रधनुष 2.0 की शुरुआत हुई है 2 दिसंबर 2019 को। और इसमें भी उद्देश्य 2 वर्ष से कम आयु के बच्चे और गर्भवती महिलाओं को डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियो, टीबी, खसरा, मेनिनजाइटिस, हेपेटाइटिस बी से बचाव हेतु टीका लगाना था। और ये योजना जो मिशन इंद्रधनुष 2.0 है, सवाल पूछा जाता है कितने जिलों में पूर्ण टीकाकरण करने का लक्ष्य था इंद्रधनुष 2.0 में, तो 27 राज्यों और दो सौ बहत्तर जिलों में पूर्ण टीकाकरण करना इसका लक्ष्य था। और सघन मिशन इंद्रधनुष 2.0 चार चरणों में संचालित होगा। दिसंबर 2019 से मार्च 2020 तक ये संचालित हुआ है। इसमें और 2 टीके ऐड किए गए हैं जो इंसेफेलाइटिस और इन्फ्लुएंजा से बचाव हेतु भी टीके लगाए जा रहे थे इसमें भी। और इसका जो उद्देश्य था मिशन इंद्रधनुष का, इसका मतलब मुख्य मोटे तौर पर जो उद्देश्य था कि 2030 तक रोकथाम योग्य जो बाल मृत्यु है उनको समाप्त करने का सतत विकास लक्ष्य प्राप्त करना इसका पहला गोल था। और भारत के ये मैंने आपको बता दिया गुड गवर्नेंस डे का जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के उपलक्ष्य में हर साल भारत में सुशासन दिवस मनाया जाता है। 2014 से कंटिन्यू 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है, जो 25 दिसंबर 2014 को इस योजना की शुरुआत भी हुई है मिशन इंद्रधनुष की। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं ये मिशन इंद्रधनुष के सारे फैक्ट मैंने आपको बता दिए। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना की बात करते हैं तो संसद ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 पारित किया था और इसी के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना की शुरुआत 2013 में हुई थी। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम तेरह के अंतर्गत। तो ये नाम से स्पष्ट है, खाद्य सुरक्षा योजना है, मतलब बाजार कीमत से कम कीमत पर जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, पीडीएस है, उनके माध्यम से लक्षित वर्ग को चावल, गेहूं और मोटा अनाज सरकार के द्वारा उपलब्ध कराना बाजार मूल्य से कम मूल्य पर, जैसे नागरिकों को खाद्य सुरक्षा मिल सके। तो यही वो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना है जिसके अंतर्गत तीन रुपये पर केजी आपको चावल और दो रुपये पर केजी गेहूं मिलता है बीपीएल फैमिलीज़ को। और अधिकतम में लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत राज्य सहायता प्राप्त खाद्यान्न प्राप्त करने के लिए पचहत्तर परसेंटेज ग्रामीण आबादी और पचास परसेंटेज शहरी आबादी के कवरेज का प्रावधान इसमें किया गया था। जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना है इसके अंतर्गत लगभग पचहत्तर परसेंटेज ग्रामीण और पचास परसेंटेज शहरी आबादी को यहाँ पर सरकारी लाभ दिया जा रहा है। और पात्र व्यक्ति यहाँ पर बता दिया मैंने, तीन रुपये पर केजी चावल, दो रुपये पर केजी गेहूं और एक रुपये पर केजी मोटे अनाज की राज्य सहायता प्राप्त मूल्यों पर ये देखिए पाँच किलोग्राम खाद्यान्न प्रति व्यक्ति प्रति माह प्राप्त करने का हकदार है। ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सवाल आ जाता है कि खाद्य राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत है प्रति व्यक्ति कितने किलोग्राम चावल है या फिर गेहूं दिया जाता है, तो प्रति व्यक्ति पाँच किलोग्राम खाद्यान्न दिया जाता है। किस रेट से दिया जाता है, तो तीन रुपये पर केजी चावल, दो रुपये पर केजी गेहूं के अकॉर्डिंग। और सबसे आखिर में इस योजना को जो लॉन्च किया गया था केरल और तमिलनाडु में एक नवंबर 2016 से ये योजना लागू की गई थी, जो 2013 में सबसे पहले राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना की शुरुआत हुई थी। तो ये वो योजना है जिसमें तीन रुपये पर केजी चावल और दो रुपये पर केजी गेहूं दिया जाता है बीपीएल्स को। अब देखिए अंत्योदय अन्न योजना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर सवाल आ जाता है। वैसे ये काफ़ी पुरानी योजना है लेकिन सवाल आ जाता है यहाँ से, काफ़ी अच्छी जो भी बहुत इंपॉर्टेंट योजना है ना, तो उसके जो क्वेश्चन है ना वो कभी भी आ सकते हैं आने वाले किसी भी एग्जाम में, तो ज़रूर देख लेना। तो अंत्योदय अन्न योजना है, ये दिसंबर 2000 में अंत्योदय अन्न योजना की शुरुआत हुई थी और इसमें गरीबी रेखा से नीचे के परिवार को शुरुआत में तो एक करोड़ जो निर्धनतम परिवार थे, उसके बाद ये बढ़ा दिए गए ढाई करोड़ निर्धनतम। एक तो बीपीएल परिवार होते हैं, तो बीपीएल में भी यहाँ पर छांट लिए गए हैं अंत्योदय अन्न योजना में। जो बीपीएल फैमिलीज हैं उसमें भी यहाँ पर जो निर्धनतम है, बीपीएल में भी जो सबसे निर्धनतम है उनको दो रुपये प्रति किलोग्राम गेहूं और तीन रुपये प्रति किलोग्राम चावल है, लेकिन यहाँ पर पैंतीस किलोग्राम खाद्यान्न प्रति परिवार प्रति माह प्राप्त कर सकेंगे। जो अंत्योदय अन्न योजना परिवार है जिसमें निर्धनतम व्यक्ति शामिल रहते हैं, वो पैंतीस किलोग्राम खाद्यान्न उनको मिलता है। सवाल एग्जाम में पूछा हुआ है कितना किलोग्राम खाद्यान्न मिलता है, लेकिन ये एक इम्पोर्टेंट और भी फैक्ट है कि शुरुआत में जब ये योजना लॉन्च हुई थी दिसंबर 2000 में, उस समय 25 किलोग्राम प्रति परिवार है प्रति माह खाद्यान्न मिलता था, लेकिन 1 अप्रैल 2002 को बढ़ाकर हाल ही में टीसीएस कंपनी ने एग्जाम में सवाल पूछा है कि दो 2002 के बाद में कितने किलोग्राम है इसमें दिया जाता है खाद्यान्न अंत्योदय अन्न योजना में, तो 35 किलोग्राम ये खाद्यान्न दिया जाता है। उसमें शायद डेट पूछी थी कब के बाद में, और ये थी आपकी 1 अप्रैल 2002 के बाद में 35 किलोग्राम प्रति परिवार प्रति माह अंत्योदय अन्न योजना के तहत जो गेहूं दिया जाता है। तो ये दोनों योजना आपकी हो गई, एक तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना, एक अंत्योदय अन्न योजना है जिसमें बाजार कीमत से कम कीमत पर खाद्यान्न दिया जाता है, और अंत्योदय अन्न योजना में जो निर्धनतम परिवार है, बीपीएल में भी बीपीएल हो गई, तो उनको 2 रुपये प्रति किलोग्राम गेहूं और 3 रुपये प्रति किलोग्राम चावल अभी वर्तमान में 35 किलोग्राम खाद्यान्न दिया जाता है। और इसमें जो प्रति व्यक्ति 5 किलोग्राम खाद्यान्न राष्ट्रीय सुरक्षा खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत जो 2013 में हुई थी और ये 2000 में लॉन्च हुई थी। भारतमाला योजना की बात करें तो ये आपके सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा जारी लॉन्च की गई है। शुरुआत इसकी 24 अक्टूबर 2017 को हुई थी। भारतमाला योजना है जो ministry of road transport and highways की योजना है और इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी राजमार्ग परियोजना है। तो पहली जो सबसे बड़ी राजमार्ग परियोजना है वो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम है, उसके बाद भारतमाला योजना है, ये दूसरी सबसे बड़ी राजमार्ग परियोजना है। और इसके तहत जो टारगेट है 2022 तक 6.9 लाख करोड़ रुपए के निवेश से तिरासी, देखिए बहुत सी योजनाओं का टारगेट 2022 रखा गया है, यदि आपको नहीं पता है, वो कहते हैं तुक्का लगाते तो 2022 आप लगा सकते हो, डाउट रहता है। तो इसके तहत 2022 तक 6.9 लाख करोड़ रुपए के निवेश से तिरासी हज़ार किलोमीटर सड़कें विकसित करने और विस्तार करने का इसमें टारगेट है। भारतमाला योजना का जो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की योजना है, और इसके प्रथम चरण के तहत पाँच लाख पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की लागत चौंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण किया जाएगा। अब देखते हैं अगली योजना प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता योजना। तो ये योजना है, ये 8 फरवरी 2017 को प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान को मंजूरी दी गई थी केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में, नरेंद्र मोदी की जो अध्यक्षता में थी ये बैठक। तो ये प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता योजना है, ये 8 फरवरी 2017 से है। और इस परियोजना का जब लॉन्च हुई थी, लक्ष्य था, उद्देश्य था कि मार्च 2019 तक 6 करोड़ ग्रामीण परिवार को डिजिटल रूप से साक्षर बनाना था। और इस योजना के तहत 31 मार्च 2020 तक देश के तकरीबन 40% ग्रामीण परिवार में से कम से कम एक सदस्य को डिजिटल रूप से साक्षर बनाना है। नेक्स्ट दोस्तों जो योजना है वो है उड़ान योजना। बहुत बार इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है। तो उड़ान यानी उड़े देश का आम नागरिक, और इसको जो सबसे पहले शुभारंभ किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 अप्रैल 2017 को शिमला में इसकी शुरुआत की थी, शुभारंभ किया था। और उसका उद्देश्य है ना आम नागरिक को उड़ाने के लिए, मतलब जो विमान यात्रा है वो आम आदमियों के लिए भी सुलभ बनाने के लिए कम कीमत की हवाई टिकटों को उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य था। और इसमें इसके अंतर्गत जो हवाई टिकट हैं तो आधा घंटा हेलीकॉप्टर के लिए और एक घंटा यहाँ पर विमान के लिए, तो विमान के द्वारा एक घंटा तथा हेलीकॉप्टर के द्वारा 30 मिनट तक की उड़ान के लिए अधिकतम जो चार्ज यात्री से लिया जा सकता है वो पच्चीस सौ रुपये प्रति टिकट होगा। ये उड़ान योजना 27 अप्रैल 2017 को शिमला में शुभारंभ हुआ था। अगली योजना देख, तो नेक्स्ट यहाँ पर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय रूर्बन मिशन। तो ये जो मिशन है श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय रूर्बन मिशन, इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिला है जो वहाँ पर डोंगरगढ़ ब्लॉक के कुरुभात गांव से 21 फेब 2016 को राष्ट्रीय रूर्बन मिशन का शुभारंभ है वो कहाँ से हुआ? छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिला है डोंगरगढ़ ब्लॉक के कूरभात गांव से 21 फरवरी 2016 को श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय रूर्बन मिशन का शुभारंभ हुआ था। और इसका जो उद्देश्य है वो सभी राज्य और संघ शासित प्रदेश है और उनमें विकास की संभावना वाले ग्रामीण विकास क्लस्टरों का विकास करना है। जितने भी राज्य और यूटी हैं वहाँ की ग्रामीण विकास क्लस्टरों का विकास करना, जिससे क्षेत्र के समग्र विकास को बढ़ावा मिलेगा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय रूर्बन मिशन का ये उद्देश्य है। और पूरे देश में अगले तीन वर्षों के दौरान ऐसे 300 रूर्बन विकास क्लस्टर तैयार किए जाएंगे इसके तहत में। और मैं बात करूं जो कि ये हो गया आपकी ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित योजना है, तो आपको पता होना चाहिए 2011 की जनगणना के अनुसार अड़सठ पॉइंट चौरासी परसेंटेज जनसंख्या वो गाँवों में निवास करती है। अगली दोस्तों योजना है संपदा योजना या फिर प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। संपदा की आपको एक तो फुल फॉर्म याद रखनी है, scheme for agro marine processing and development of agro processing cluster है। एग्जाम में सवाल इस प्रकार आ जाता है, संपदा में एम का क्या मतलब है, डी का क्या मतलब है और मंत्रालय कौन सा है ये, तो ये है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय। और इस योजना में क्या किया गया है, जो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग से संबंधित पहले बहुत सी योजनाएं थी उनको पुनर्व्यवस्थित करके एक नई केंद्रीय योजना है ये संपदा को लॉन्च किया गया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में नरेंद्र मोदी ने 3 मई 2017 को इस बैठक में योजना को मंजूरी दी है, संपदा योजना को 3 मई 2017 को। तो ये एक कृषि उत्पाद से संबंधित योजना हो गई। अगली दोस्तों योजना है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है, जिसको लॉन्च किया गया था 1 जुलाई 2015 को। कौन से मंत्रालय के द्वारा संचालित? तो तीन मंत्रालय हैं, जल शक्ति, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर। उद्देश्य है कृषि उत्पादकता में सुधार लाने और देश में संसाधनों को बेहतर उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन है। और इसमें जो टारगेट है, योजना को 5 वर्ष 2015-16 से 19-20 की अवधि के लिए 50,000 करोड़ के परिव्यय के साथ अनुमोदित किया जाता है। अगली योजना है दोस्तों भारत नेट योजना है, जो दूसरा चरण इसका है वो अंतिम चरण था जो 13 नवंबर 2017 को स्टार्ट हुआ है। और भारत नेट परियोजना का पहले नाम था वो था ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन नेटवर्क था। और इसके तहत मैंने आपको ऊपर बता भी दिया है कि भारत नेट परियोजना के तहत 2.5 लाख से अधिक ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर के जरिए high speed broadband internet connection वो सस्ती दर पे उपलब्ध होगा, जिसकी स्पीड 2 से लेकर 20 एमबीपीएस तक होगी। और भारत नेट परियोजना का जो ये दूसरा और अंतिम चरण है जो मार्च 2019 तक 2.5 लाख ग्राम पंचायतों में हाई स्पीड ब्रॉडबैंड कनेक्शन का लक्ष्य रखा गया था।
अगली जो योजना है वो है ई नाम पहल योजना है, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस योजना को 14 अप्रैल 2016 को 21 मंडियों के साथ में लॉन्च किया गया था। बाद में यहाँ पर 16 राज्यों और 2 केंद्र शासित प्रदेशों में पाँच सौ पिचासी जो कृषि मंडियां हैं वहां तक ये पहुंच गई थी। ई नाम पहल है, इसमें किसान है वो डिजिटली है कई बाजारों और खरीदारों तक पहुंच जाते हैं और वहां पर कीमत में सुधार के इरादे से व्यापार लेन देन में काफ़ी पारदर्शिता भी रहती है। तो ये जो इनाम कृषि विपणन में एक अभिनव पहल है जो किसानों को डिजिटल पहुंच में कई बाजारों तक अपनी लेन देन कर सकते हैं किसान डिजिटली इस योजना के तहत, मतलब एक राष्ट्र एक बाजार की अवधारणा यहाँ पर विकसित की गई है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है, 2019 में ये लॉन्च हुई थी। इस योजना की घोषणा केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा अंतरिम बजट 1 फरवरी 2019 को की गई थी और जो डिजिटल कम्युनिकेशंस कमीशन है इसके द्वारा ये संचालित। और शुरुआत यहाँ पर ये तो घोषणा हुई थी 1 फरवरी 2019 को, फिर शुरुआत 15 फरवरी 2019 से हुई है। इसका जो उद्देश्य है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का, वो असंगठित क्षेत्र के कामगार श्रमिक हैं, जिसमें ड्राइवर हैं, रिक्शा चालक, मोची, दर्जी, तो इस प्रकार जो असंगठित क्षेत्र के कामगार श्रमिक हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं, जिनकी आय मासिक आय पंद्रह हज़ार रुपये या उससे कम होनी चाहिए, तो इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। जिनकी मासिक आय, जो असंगठित क्षेत्र के कामगार जिनकी मासिक आय पंद्रह हज़ार रुपये से कम है, वो प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का लाभ उठा सकते हैं। और बशर्त यहाँ पर यह है कि 18 से 40 वर्ष हैं, इनके बीच उम्र होनी चाहिए आवेदन के लिए। और जो उनको लाभ मिलेगा, जो एक पेंशन मिलने वाली है, वो 60 साल की उम्र के बाद तीन हज़ार रुपये की पेंशन है वो प्रति माह मिल जाएगी उनके इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे कि 18 साल की आयु के जो श्रम योगी हैं वो प्रति माह पचपन रुपये की धनराशि का प्रीमियम जमा करते हैं। और बात करूं 29 साल की आयु वाले जो प्रीमियम है वो यदि सौ रुपये प्रीमियम जमा करते हैं, और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी उनको प्रीमियम ही बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अब उनके पास समय नहीं रहा है फिर साठ साल तक, क्योंकि ये मैच्योर हो जाते हैं साठ साल को, और साठ साल की आयु के पश्चात इसमें तीन हज़ार रुपये की पेंशन राशि। एग्जाम में जो सवाल पूछे जाते हैं तीन फैक्ट से, एक तो कितने रुपए की पेंशन राशि है इस योजना में, तो तीन हज़ार रुपये की पेंशन राशि मिलती है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना में। सेकंड पूछा जाता है कितने आय तक वाले जो असंगठित क्षेत्र के कामगार हैं वो आवेदन कर सकते हैं, पंद्रह हज़ार। फिर आयु सीमा से भी पूछ लिया जाता है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसमें। पीएम किसान सम्मान निधि योजना, तो पीएम किसान सम्मान निधि योजना है, ये मंत्रालय है ministry of agriculture and farmer welfare मंत्रालय है। शुरुआत एक फरवरी 2019 को जो ये सेम घोषणा हुई है, जो अंतरिम बजट वाली है 2019 में, इसके तहत इस योजना की भी घोषणा हुई है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। और इसके तहत देश के सभी छोटे और सीमांत किसान जिनके पास दो हेक्टेयर तक की खेती योग्य जमीन है, उन्हें केंद्र सरकार के द्वारा सालाना छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता तीन किस्त में, दो हज़ार रुपये की तीन किस्तों के रूप में छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी जिनके पास दो हेक्टेयर तक की जमीन है। तो ये योजना पीएम किसान सम्मान निधि योजना है, एक फरवरी के बजट में लॉन्च की गई थी। लेकिन जो दो हेक्टेयर वाली शर्त है ना, इसको बाद में हटा दिया गया है। जो अधिकतम दो हेक्टेयर तक की कृषि योग्य भूमि है उनके स्वामित्व की बाध्यता को समाप्त किया जा चुका है। अब सभी भूमि जिनके पास जो भी भूमि है, जोत योग्य भूमि है, उन सभी किसान परिवारों को इसका फायदा मिल रहा है छह हजार रुपये का। एग्जाम में सवाल पूछा जाता है, पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जाती है, तो छह हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। यदि भूमि का आ जाए कितनी भूमि होनी चाहिए, तो दो हेक्टेयर तक की खेती योग्य जमीन है, उनके जो छोटे और सीमांत किसान हैं उनको ये सहायता मिलती है। और मंत्रालय हो गया agriculture and farmer welfare ministry है। एक फरवरी 2019 को पीएम किसान सम्मान निधि योजना है वो घोषणा हुई थी। अब देखिए प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है, का सभी योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट ये 2019 की है। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है, इसकी शुरुआत केंद्र सरकार ने 12 सितंबर 2019 को की थी। 12 सितंबर 2019 को प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना की शुरुआत हुई है। और इस योजना में क्या है कि जो सरकार को किसान को 60 साल की उम्र के बाद न्यूनतम तीन हजार रुपये पेंशन दे रही है और आवेदन की उम्र सीमा अठारह से चालीस वर्ष है। और किसान इस योजना का लाभ उठा सकते हैं जिनके पास अधिकतम दो हेक्टेयर तक की खेती योग्य जमीन है और वो इस योजना में लाभ उठा सकते हैं। इसमें पेंशन कितनी मिलती है ये सवाल पूछा जाता है प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना में, तो तीन हजार रुपये की पेंशन है। शर्त यह है कि उसकी आवेदन सीमा अठारह से चालीस वर्ष है और फिर मैच्योर हो गया साठ साल की उम्र के बाद उनको किसानों को पेंशन मिलने वाली ये एक्चुअल में योजना है प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है। इसमें भी इन्वेस्टमेंट पर डिपेंड करती है आप कब इन्वेस्टमेंट कितना करते हो, तो ये बीस साल कम से कम यहाँ पर योजना के तहत कम से कम 20 साल और अधिकतम 40 साल तक पचपन रुपये से दो सौ रुपये तक का मासिक अंशदान इसमें करना होगा, जो उसकी उम्र पर डिपेंड करता है इन्वेस्टमेंट। और फिर 60 साल की उम्र के बाद तीन हज़ार रुपये किसानों को यहाँ पर पेंशन दी जाती है। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना है और इसमें दो हेक्टेयर तक की अधिकतम भूमि वाले किसान अप्लाई कर सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ, ये इस योजना से नहीं है, किसान की बात आ गई तो बता दूँ कि सरकार के द्वारा 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। एग्जाम में पूछा जा सकता है, किसी भी एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल आ जाता है कि किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य कब तक निर्धारित है। आपकी बात टीसीएस ने पूछा था शायद स्टेनो में, तो 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। राष्ट्रीय कामधेनु योजना है, इसके बारे में बात करें तो बजट 2019 में ये घोषित हुई थी और इस योजना के तहत गायों का संरक्षण है वो किया जाएगा और इसकी सहायता के लिए गाय पालने वाले किसानों को प्रति माह पाँच सौ रुपये की धनराशि आवंटित की जाती है। राष्ट्रीय कामधेनु योजना। अगली जो योजना दोस्तों वो है अटल भूजल योजना है, जिसकी शुभारंभ है, शुरुआत है वो 25 दिसंबर 2019 है, जो सुशासन दिवस है। इसके अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो 25 दिसंबर 2019 को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की नाइन्टी फिफ्थ जो जयंती है उनके अवसर पर अटल भूजल योजना की शुरुआत है वो 25 दिसंबर 2019 को की गई है। और इस योजना के जरिए जो भूजल है उनका प्रबंधन किया जाएगा तथा प्रत्येक घर तक पीने के स्वच्छ पानी को पहुंचाने की योजना पर काम होगा। और जहां पर भूजल उठाने में बहुत सहायता मिलने वाली वो राज्य कहाँ है जहां पर जो ग्राउंड वाटर है उनका संरक्षण करना अनिवार्य है। तो इस योजना से जो महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात, इन सात राज्यों के भूजल का उठाने में बहुत सहायता मिलेगी अटल भूजल योजना में। और विश्व बैंक ने अटल भूजल योजना के तहत छह हजार करोड़ रुपए की सहायता देने की मंजूरी दी है। तो यहाँ से भी सवाल आ सकता है, इस लाइन का भी ध्यान में रखना। और ये योजना दो हज़ार अठारह उन्नीस से बाईस तेईस तक पाँच साल की अवधि में लागू की जा रही है। दोनों ही लाइन इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं दोस्तों, इस योजना के तहत ये राज्य हो गए जो गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और उत्तर प्रदेश शामिल है। प्रमुख रूप से इन राज्यों की प्राथमिकता है। और वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में केंद्रीय बजट में राष्ट्रीय भूजल प्रबंधन सुधार योजना की घोषणा की गई थी। तो भूजल से संबंधित एक ये भी योजना है जो दो हज़ार सोलह सत्रह में शुभारंभ किया गया था इसका भी। अब देख लेते हैं प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, तो इंपॉर्टेंट है, आपकी बात सवाल पूछा भी है 2020 के एक एग्जाम में। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना से ये सवाल पूछा गया है कि रेहड़ी और पटरी वाले जो दुकानदार हैं उनको छोटी राशि का कर्ज उपलब्ध कराने वाली योजना कौन सी लॉन्च की गई, तो प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना है जो 1 जून 2020 को लॉन्च की गई है। जो रेहड़ी और पटरी वाले दुकानदार हैं, लॉकडाउन के बाद जो रेहड़ी पटरी है उनके लिए लोन लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया था और ये योजना लॉन्च कर दी गई, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना है। तो रेहड़ी पटरी वाले दुकानदार को काफ़ी हेल्प मिली है जो छोटी राशि का कर्ज उपलब्ध कराया जाता है इस योजना में। और इसमें जो लोन है गारंटी नहीं दी जाती है, जैसे कि आपको गारंटी देते हो ना, आपका सिबिल स्कोर वगैरह रहता है, डेबिट कार्ड है, इसके बदले कोई गारंटी नहीं ली जाएगी, आपको डायरेक्टली लोन दिया जा सकता है। अधिकतम दस हज़ार रुपये का लोन मिलता है। पीएम स्वनिधि जो योजना है उसके तहत जो रेहड़ी पटरी वाले दुकानदार छोटी राशि का कर्ज मिल रहा है, इसमें ऐसा लोन जिसमें किसी तरह की गारंटी नहीं ली जाती है, एक जून 2020 को ये लॉन्च हुई है। आरोग्य सेतु है, ये ऐप हो गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो मैंने इसको भी शामिल किया। अप्रैल 2020 में है ये डेट याद, आपको महीना याद रखना। आरोग्य सेतु ऐप कब लॉन्च हुआ है, अप्रैल 2020 को लॉन्च हुआ है। जो कोविड उन्नीस कोरोना वायरस रोग 2019 का ट्रैकिंग मोबाइल एप्लीकेशन है और ये मंत्रालय है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत संचालित एक ट्रैकिंग ऐप है। कोरोना मरीज हैं जिनके पास आरोग्य सेतु ऐप है तो पता चल जाएगा भी किसको कोरोना संक्रमित है, वहाँ पर डिटेक्शन हो जाता है। अब अगला देखिए यहाँ पर विवाद से विश्वास योजना है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा शुरू की गई विवाद से विश्वास योजना। सवाल आ जाता है किससे संबंधित है, तो 2020 के तहत प्रत्यक्ष कर के विवादित टैक्स मामले हैं, जो भी विवादित टैक्स मामले हैं उनको निपटाने की ये योजना है विवाद से विश्वास। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, तो ये 12 नवंबर 2020 को लॉन्च की गई है। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना का शुभारंभ है 12 नवंबर 2020 को हुआ है।
और इस योजना को कोविड 19 काल से उभर रहे भारत में रोजगार को बढ़ावा देने के लिए, तो रोजगार काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया अभी प्रवासी भारत मजदूर हैं उन सभी के लिए और कोविड 19 के कारण, तो ये आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना है। अभी 12 नवंबर 2020 को इसका लॉन्च हुआ है रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए। और इस योजना में केंद्र सरकार के द्वारा 1 अक्टूबर 2020 या इसके बाद और 30 जून 2021 तक शामिल सभी कर्मचारियों को 2 वर्ष की अवधि के लिए सब्सिडी प्रदान की जाएगी। अब देखते हैं पीएम वाणी योजना, ये सभी 2020 की योजना है। पीएम वाणी योजना किससे संबंधित है? तो पीएम वाणी का फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री वाईफाई एक्सेस इंटरफेस। तो वाईफाई का नाम आ गया, मतलब इस योजना के अंतर्गत सार्वजनिक स्थान है जो पब्लिक पैलेस है वहां पर वाईफाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी और ये सुविधा पूरी तरह से मुफ्त रहेगी। 9 दिसंबर 2020 को ये आरंभ की गई है पीएम वाणी योजना। ऑपरेशन ग्रीन योजना, तो ऑपरेशन ग्रीन योजना की बात करूं तो केंद्रीय बजट 2018-19 के बजट भाषण में जो ऑपरेशन फ्लड है फ्लड उसकी ही तर्ज पर 500 करोड़ रुपए की परिव्यय की एक नई स्कीम ऑपरेशन ग्रीन की घोषणा की गई है। तो ऑपरेशन ग्रीन से ये बजट 2018-19 में घोषित योजना है, जिसका उद्देश्य जैसे कि टमाटर, प्याज, आलू की कीमत है ना, उसमें उतार चढ़ाव बहुत होता है, कभी कभार है काफ़ी ज़्यादा कीमत हो जाती है, कभी कभार बहुत कम कीमत होती है, तो उनको स्थिर करने के उपाय के बारे में निर्णय लेना यहाँ पर ऑपरेशन ग्रीन योजना में रखा गया है। जो टमाटर, प्याज है, आलू है, इनकी कीमतों को स्थिर करने के लिए ये योजना लॉन्च की गई है। अगली जो योजना है वो है दोस्तों कुसुम योजना। एक तो आप इसकी फुल फॉर्म जान लीजिए, किसान ऊर्जा सुरक्षा और उत्थान महाअभियान कुसुम हो जाता है। और ये योजना है ये आम बजट 2018-19 में घोषित है। इसका जो प्रमुख उद्देश्य है वो जो भी किसान हैं अपनी ज़मीन पे सौर ऊर्जा उपकरण और पंप लगाकर सिंचाई कर सकते हैं। और कुसुम योजना के माध्यम से किसानों को सिंचाई करने के लिए सौर ऊर्जा से चलने वाले सोलर पंप भी प्रदान किए गए हैं। तो एक्चुअल में ये सौर ऊर्जा से आप सिंचाई करने की योजना है और इससे बिजली की बचत होती है। सौर ऊर्जा से आप सिंचाई कर सकते हो और इस योजना में सोलर पंप भी प्रदान किए जा रहे हैं, जो सरकार ने 2022 तक है ये बढ़ा दी है इसकी अवधि कुसुम योजना की। अब देख लेते हैं प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना। तो प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना है ये पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को जो मनाया जाता है, तो पंचायती राज दिवस के अवसर पर 24 अप्रैल 2020 के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वामित्व योजना की शुरुआत की है। तो एक्चुअल में जो ग्रामीण क्षेत्र है ना, उसके घरों के मालिकों को जो एक कार्ड दिया जाएगा, संपत्ति कार्ड उपलब्ध कराना कि वो ही अपने खेत के घर के मालिक हैं। इस टाइप से ग्रामीण क्षेत्रों में घरों के मालिकों को अधिकार संबंधी रिकॉर्ड से संबंधित संपत्ति कार्ड उपलब्ध कराना स्वामित्व योजना हो जाएगी। अभी तो ये सभी जगह लागू नहीं हुई है, तो चरणबद्ध तरीके से ये 4 साल 2020 से 24 में पूरे देश में लागू किया जाने का लक्ष्य इसमें रखा गया है, जो 24 अप्रैल को लॉन्च हुई है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना है, ये 20 जून 2020 को अभी लॉन्च हुई है, जो 6 राज्यों के 116 जिलों में 125 दिनों तक गरीब कल्याण रोजगार अभियान चलेगा। और इसके तहत लॉकडाउन के दौरान जो घर लौटे ग्रामीण श्रमिक हैं उनके रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना है वो 20 जून 2020 को लॉन्च की गई है।
अब देखिए प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योजना है, ये पहले मिस हो गई थी, बाद में मिली तो मैंने इसमें लास्ट में ऐड कर दिया। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योजना, ये योजना पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 1 जुलाई 2015 को घोषित हुई थी। तो औषधि है, इसका मतलब सरकार के द्वारा उच्च गुणवत्ता वाली जो जेनरिक दवाई है उसके दाम बाजार मूल्य से कम दिए जा रहे हैं इस योजना के तहत हैं। अब अगली योजना देखिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है। वैसे ये 2005 की योजना है, लेकिन एक तरीके से यहाँ से सदाबहार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना इसलिए। एक तो इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, सेकंड ये एक्ट कब पारित हुआ, थर्ड ये सबसे पहले कहाँ पर प्रारंभ हुई थी योजना, कितने जिलों में हुई थी सबसे पहले और कब पूरे भारत में हो गई। फिर पूछ लिया जाता है इसके आगे महात्मा गांधी शब्द कब जोड़ा, कितने दिन का रोजगार, तो सारे कवर करते हैं अपन। एक तो इसकी फुल फॉर्म है जो मनरेगा की Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act है, पहले इसका नाम नरेगा था और बाद में यहाँ पर 2 अक्टूबर 2009 को इसके साथ महात्मा गांधी का नाम जोड़ा गया तो मनरेगा हो गया। 2 अक्टूबर 2009 को महात्मा गांधी का नाम है वो जोड़ा गया है। और ये जो एक्ट है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम एक्ट है, ये 25 अगस्त 2005 को पारित हुआ था संसद में, इसका नाम तब नरेगा रखा गया था। और ये तो एक्ट पारित हो गया, बाद में योजना जो लागू शुभारंभ किया गया है वो 2 फरवरी 2006 से, ये डेट है 2 फरवरी 2006 को ये कार्यक्रम है सबसे पहले आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से आरंभ हुआ था और शुरुआत में ये 200 अत्यंत पिछड़े जिलों में प्रारंभ किया गया था। सबसे पहले पूरे भारत में ये योजना नहीं लॉन्च हुई थी, जो 200 अति पिछड़े जिले हैं ना उसमें प्रारंभ किया गया था 2 फरवरी 2006 को, सबसे पहले आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से हुआ था। और बाद में पूरे भारत में जो लागू सभी जिलों में लागू किया गया है वो 1 अप्रैल 2008 को पूरे भारत में ये योजना लॉन्च हो गई थी। और जो नरेगा में महात्मा गांधी शब्द जुड़ा 2 अक्टूबर 2009 को जुड़ा है। और इसमें जो रोजगार है वो 100 दिन का रोजगार की गारंटी दी जाती है जो गांवों के गरीबों को जो पारिश्रमिक दिया जाता है। अब देखिए अगली योजना है प्रधानमंत्री कर्म योगी मानधन योजना है। तो ये यूनियन बजट 2019-20 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने प्रधानमंत्री कर्म योगी मानधन पेंशन योजना है, ये भी जो 5 जुलाई 2019 को लॉन्च हुई थी बाद में। और ये जो छोटे दुकानदार हैं जिनका जो वार्षिक टर्नओवर 1.5 करोड़ तक है या इससे कम है, तो वो सभी दुकानदार, कारोबारी, व्यापारी है जो जीएसटी के अंतर्गत पंजीकृत है और उनका वार्षिक टर्नओवर 1.5 करोड़ तक है, तो उन्हें एक तरीके से ये पेंशन योजना है प्रधानमंत्री कर्मयोगी मान धन योजना है, जो प्रधानमंत्री इस योजना के तहत 60 वर्ष की आयु के बाद जो पेंशन राशि है वो 3000 रुपये दी जाती है, आपके इन्वेस्टमेंट पर डिपेंड है। और लाभार्थी की आयु 18 से 40 वर्ष की उम्र तक आपको इसमें आवेदन करना है, फिर 60 वर्ष की आयु के बाद आपको 3000 रुपये की पेंशन दी जाएगी, इसमें भी आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अब देखिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है ये कोविड 19 के कारण मार्च 2020 में सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का ऐलान।
तो ये वही योजना है जो कि अभी कोविड उन्नीस के कारण अप्रैल, मई और जून 2020 में जो फ्री में अनाज दिया गया है बीपीएल और जो राशन कार्ड वाले परिवार हैं उनको। तो इसके तहत 80 करोड़ से अधिक राशन कार्ड धारकों को अप्रैल, मई और जून 2020 के लिए राशन कार्ड में दर्ज जो भी सदस्य हैं तो प्रति व्यक्ति 5 किलो अनाज जो गेहूं अथवा चावल है वो प्रति परिवार 1 किलो दाल ये मुफ्त में दी गई है। कोविड उन्नीस के सिचुएशन को देखते हुए गरीब कल्याण अन्न योजना है ये उन्नीस कोविड उन्नीस के कारण मार्च 2020 में लॉन्च हुई है और पहले तो ये जून तक था, फिर इसको बढ़ा दिया गया है। इस योजना का विस्तार करते हुए 30 नवंबर 2020 तक इस योजना का फ़ायदा है वो मिला है। सभी जो बीपीएल परिवार हो गए या फिर राशन कार्ड धारक हो गए उनको फ्री में अनाज दिया गया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत में। प्रवासी तीर्थ योजना अंतिम ये आपकी योजना है 63 वाली। तो प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना है ये 22 जनवरी 2019 को इसका शुभारंभ किया गया था और इस योजना के तहत प्रवासी भारतीयों के एक समूह को केंद्र सरकार के द्वारा वर्ष में 2 बार भारत में धार्मिक स्थानों की यात्रा कराई जाएगी। जो भी प्रवासी भारतीय हैं उनका एक ग्रुप बनाया जाएगा और केंद्र सरकार के द्वारा सारा खर्चा केंद्र सरकार उठाएगी और 2 वर्ष में यहाँ पर हो गया केंद्र सरकार के द्वारा वर्ष में 2 बार है वो धार्मिक स्थानों की यात्रा है प्रवासी भारतीय को कराई जाएगी। इसके लिए आवेदन है वो 45 से 65 वर्ष की आयु के सभी भारतीय मूल के लोग आवेदन कर सकते हैं। और इस योजना के तहत पहला दौरा जो किया गया है वो वाराणसी में आयोजित प्रवासी भारतीय दिवस में शामिल जो भारतीय मूल के लोग हैं उन्होंने 24 जनवरी 2019 को प्रयागराज कुंभ का प्रथम दौरा किया था प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना के तहत, जो 22 जनवरी 2019 को शुभारंभ की गई थी। अब मैं बात करूं प्रवासी भारतीय दिवस है, आपको पता है 9 जनवरी को मनाया जाता है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से कब भारत लौटे थे। देखिए मैंने बता दिया 9 जनवरी को भारत लौटे थे, इसलिए प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। आपको बताना है कौन सा सन है। तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे, कौन से सन में लौटे थे? 9 जनवरी जो भी सन है उस समय लौटे थे और इसलिए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और ये प्रवासी तीर्थ योजना जो अंतिम योजना बता दी, यहाँ से मेरे को आइडिया लग जाएगा कितने कैंडिडेट है वो एंड तक वीडियो देखे। तो दोस्तों कमेंट जरूर कर लेना। जिन भी कैंडिडेट का अभी एनटीपीसी का एग्जाम होना है तो वो टेक्स्ट बुक से, एक तो देखिए टेक्स्ट बुक का अभी जो भी एग्जाम हुए हैं ना एनटीपीसी के, उनके वहाँ पर अवेलेबल है जो स्मृति आधारित क्वेश्चंस रहते हैं उसका मॉक टेस्ट डाल दिया गया था कि आपको पता चल जाए आपका इस टाइप से यदि एग्जाम होता तो कितने मार्क्स आ जाते। और सेकेंडली जो अभी एग्जाम चल रहे हैं उस पर आधारित ये क्रैश कोर्स लगा दिया है जो कि बहुत ही मिनिमम फी में तीन सौ उनचास, साथ ही साथ आपको चालीस का डिस्काउंट मिल जाएगा यदि आप TTGK coupon code अप्लाई करते हो। और न्यू ईयर पर जो ईयरली Testbook Pass है जिसमें आप कितने भी टेस्ट अनलिमिटेड एग्जाम के अटेम्प्ट कर सकते हो एक साल के लिए दो सौ निन्यानवे।
में, इसमें भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा आपको TTGK कूपन कोड से, तो इसका आप लाभ उठा सकते हो, जिसमें आपकी ग्रुप डी एनटीपीसी के सारे टेस्ट अवेलेबल हैं। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और जो भी कैंडिडेट पूरे एंड तक बने रहे तो दोस्तों अब आपको जाना नहीं है बिना लाइक किए, अपने दोस्तों को शेयर करना जिनके एनटीपीसी या फिर ग्रुप डी का एग्जाम होना है, ज़रूर ये वीडियो भेज देना। यहाँ से सवाल हंड्रेड परसेंटेज पूछा जाएगा। और जो भी कैंडिडेट न्यू है, अभी तक आपने सब्सक्राइब बटन हिट नहीं किया तो ज़रूर कर लेना, पास के बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि जो भी इस प्रकार इंपॉर्टेंट वीडियो आए आपसे मिस ना हो। बाकी मैं जल्दी कोशिश करूंगा इसकी टेलीग्राम पर पीडीएफ भी आपको अवेलेबल करा दूं, ताकि जो भी आपके एग्जाम होना है इससे अच्छा खासा आपको फ़ायदा मिल जाएगा। तो मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए अदर वीडियो। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।